बूंद बूंद पानी के लिए तरस रही दिल्ली के लोगों पर एक और नई मुसीबत आ गई है। पूरी दिल्ली के अधिकांश हिस्से समेत दिल्ली के कई इलाकों की बत्ती गुल हो गई है। अब इन इलाके के लोग बिना पानी और बगैर बिजली के इस भीषण गर्मी में जीने को मजबूर हो गए हैं। लेकिन जिस तरह से Atishi Marlena ने जल संकट के लिए हिमाचल और हरियाणा पर ठीकरा फोड़ा था, उसी तरह पावर कट के लिए उन्होंने केंद्र सरकार पर ठीकरा फोड़ दिया है। ताज़ा पावर संकट कब तक जारी रहेगा कहा नहीं जा सकता। दिल्ली का सबसे व्यस्ततम इलाका आईटीओ भी इस पावर कट के चलते अंधेरे में डूब गया है। इसी आईटीओ पर दिल्ली पुलिस का मुख्यालय और आयकर विभाग का दफ्तर है। Atishi ने कहा कि यूपी के मंडोला में पीजीसीआईएल के एक सब स्टेशन में आग लगी है। इस सब स्टेशन से दिल्ली को 1500 मेगावाट बिजली मिलती है। Atishi ने बताया कि मंडोला सब स्टेशन में आग लगने के चलते दिल्ली के कई हिस्सों में पावर कट हुआ है। ये बहुत गंभीर मुद्दा है, ये बहुत चिंता की बात है। मौजूदा वक्त में देश का इलेक्ट्रिसिटी इंफ्रास्ट्रक्चर फेल हो चुका है। Atishi ने बताया कि दो बजकर ग्यारह मिनट से दिल्ली के कई हिस्सों में पावर कट हुआ, जिससे पूर्वी दिल्ली का काफी हिस्सा, आईटीओ का हिस्सा, दक्षिण दिल्ली में सुखदेव विहार, आश्रम, सरिता विहार समेत कई इलाके प्रभावित हुए। मंत्री Atishi ने कहा कि फिलहाल दिल्ली सरकार राष्ट्रीय राजधानी की बिजली कंपनियों से इस मसले पर बात कर रही है। इसके फौरी समाधान के लिए दिल्ली के अन्य पावर स्रोतों जैसे एन वन से लिंक किया जा रहा है। Atishi ने इसे बेहद गंभीर मुद्दा बताया। Atishi ने कहा कि देश के समूचे पावर ट्रांसमिशन सिस्टम को केंद्र सरकार चलाती है। Power grid corporation of India, NTPC, इनका एक पूरा नेशनल पावर ग्रिड है। Atishi ने कहा कि आप सभी जानते हैं कि दिल्ली बहुत सीमित स्तर पर पावर प्रोडक्शन होता है। दिल्ली की अधिकतर बिजली बाहरी राज्यों से आती है, ये एनटीपीसी के तहत आती है। इसके बाद तीन बिजली कंपनियों के जरिए दिल्ली में इसका वितरण होता है। दिल्ली सरकार की जिम्मेदारी केवल राष्ट्रीय राजधानी में मौजूद डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को मजबूत करना है। इसके साथ ही Atishi ने केंद्र सरकार पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा कि ये बेहद चिंताजनक बात है कि मौजूदा वक्त में देश का पावर इंफ्रास्ट्रक्चर फेल हो गया है। मैं इस मसले पर बिजली मंत्री और पीजीसीआईएल के चेयरमैन से मिलने के लिए समय मांगूंगी। दिल्ली देश की राजधानी है। देश की राजधानी में इस तरह का फेल्योर नेशनल ग्रिड की तरफ से होता है तो इसके बेहद गंभीर परिणाम होंगे। दिल्ली सरकार ने 24 घंटे पूरे हफ्ते बिजली देने का पूरा प्रयास किया है। इसके एक दिन पहले ही दिल्ली जल संकट पर सुनवाई के दौरान Supreme Court ने दिल्ली सरकार को जमकर फटकारा था और उसे याचिका खारिज करने की धमकी तक दे डाली थी। लेकिन लगता नहीं है कि Supreme Court की फटकार से दिल्ली की सरकार ने कोई सबक लिया हो। उसकी कोशिश यही होगी कि कैसे भी इस पावर कट के मसले को भी लेकर वो Supreme Court जाए। Bureau report, news of India.